नमस्कार हर्याना प्रदेश की 10 लोग सबाद सीटों पर 12 मई को मतदान होना है मतदान से पूर्व हर पार्टी अपनी अपनी जीत का दावा कर रही है मतदाता भी हर किसी की जीत के लिए क्यास लगा रहे है अब जीत किसको मिलेगी किस सीट पर कौन सी पार्टी का मुदार भारी पड़ रहा है इसी पर आज हम चर्चा करेंगे तो जैसा कि पता है आपको कि भाजपा और कॉंग्रेस दो पर्मुक दलों के अलावा जैजेपी और इने लोग ये भी अपने अपने वो दोरों साथ में मेदार मेड़टे हुए हैं तो सब थड़ा परकास दालिए आप कि बीजेपी के लिए पर्मुक रूप से कौन-कौन सी सीटे आसान लग रही हैं नमस्कार पनपल में आपका स्वालत है ऐसा है कमल जी जब चुनाव शुरू हुआ था तो ऐसा लग रहा था कि भारती जनता पार्टी बहुत बड़ी जीत की और बढ़ रही है और कई सर्वे ये भी बदा रहे थे भी नो सीटें बीजेपी जीते की लेकिन उस समय ऐसा लगता है भी भारती जनता पार्टी केवल मैदान में थी कॉंग्रेस ने अपने उनीदवार बड़ी देरी से उतारे और इनेलो और जेजेपी के बीच में मटवारा होने के कारण एक महौल भारती जनता पार्टी के पक्ष में दिखाई दे रहा था आज भी हलागी भारती जनता पार्टी का अपर हैंड है लेकिन जिस धन्से भारती जनता पार्टी दावे कर रही थी शैद उसके दावों में कुछ अंतर रहेगा अगर हम सीटों के बारे में बात करें तो भारती जन्ता पार्टी जो अपनी परंप्रागत सीटें हैं जिन में करनाल है और फृताबाद और बुर्गामा इन तीन सीटों पर भारती जन्ता पार्टी अवश्य आगे नजर आ रही है और उससे पूर्व ऐसा लग रहा था बिकुछ शेतर वैं सिर्सा सीट भी भारती जन्ता पार्टी असानी से जीच जाएगी लेकिन सिर्सा में अशुक तवर ने और डेरा जो डेरा रोज मेटिंग्स कर रहा है और डेरा का ऐसा लगता है कि वो अशुक तवर के हक में जा सकता है तो अगर देरा अशुकतावर के हमें जाता है तो अशुकतावर इस मुगावले को कड़ा बनाने में लगबग सफल होते दिखाई दे रहे हैं अन्तिन जीत तो किसकी होगी वो तो देश तरीक बताएगी लेकिन जो असान जीत सुईता दुगल की नजर आ रही थी वो नहीं है इसी परकार इसी परकार रेक शीट का मैं और चिकर कर दो जैसा कि मैंने पहले आपको पताया भी तीन सीटें जो हैं करनाल, फृताबाद और गुर्गामा में भागती जनता वाल्टी की बड़त दिखाई दे रही है हाला कि वहां भी कड़े मुकावले हैं, बड़े लीडर कड़े हैं, क्योंकि अवतार सिंग बढ़ाना थृताबाद में आया है, कैप्टन अजर यादव गुर्गामा सीट पे आये हैं बढ़ती जनता पार्टी के लिए असान है खुर्गामा अबो brass सिंग को बागत पहले गुषित कर दweise कर दिया था, और Congress के नवियन जिंदर की मना करने के बाद निरमल सिंग को उतारा है तप मुकाबला होने की संभावना है वहीं सिर्सा में अशोग तवर पहले हलका उमीदवार नजर आ रहे थे आला कि वो प्रदेश देक्शन लेकिन पिछली बार जहां भारती जन्ता पार्टी को समत्तन किया था डेरा ने इस बार डेरा गर कॉंग्रेस के साथ जाता है तो य ये जो चार सीटे हैं ये इन जैसे तीन सीटों पे पलड़ा भारती जन्ता पार्टी का जुका हुआ है वहीं इन चार सीटों पर कॉंग्रेस पार्टी की बड़त नजर आ रही थी पहले लेकिन जैसे ही सोनीपस से दिग्व ये चोडाला ने जो है वो मैदान में उतरे और रोतक से अर्विद शर्मा और परदीब देश्वा परदीब देश्वा अगर इस फाइट को ट्रेंगल कर जाते हैं जैसे उनको जाट कहीं बहुले गाओं में इस मतन मिल रहा है तो दुपिंदर के लिए मुश्किल पैदा हो सकती है अर्विद शर्मा भी बड़े किलारी ह इसी परकार सोनी पत में हलांकि रिमेश कोशी का बहुत विरोध था लेकिन दिक विजे से आने से वुपिंदर सिंग हुड़ा को खुद कहना पड़ा भी कड़ी बिगाड़ आ गई है तो ये दो सीटें मुगाबले में आ गई है उदर अंबाला सीट निशित रूप से स्वाधी यादव, जो जेजिपी की अमीदवार है उड़ाने यवा एक यादवार है और आहेरों के वोट ले जाति है तो धनविर के लिए मुश्किल करिए कर सकती है अगर अजे सिंग चुड़ाला। उनको जाटों के वोट दिलवाने में रहे तो वो शुरूती से लिए इस पर हिसार की हैं, जिस पर एक कहते हैं कि सबसे होड़ सिट बनी हुई हे तो इस इसार पे क्या मुकाल़ चलना है? हिसार दुशंद चुटाला की अगनी प्रेक्षा है दुशंत चुटाला जो जेजेपी जिनोंने नई एक पार्टी बनाई आया है आम आदमी पार्टी से उन्होंने समझोता किया है और मज़ेदार बात ये अभी आम आदमी पार्टी के सुप्रीम मौर्विंद केस्तिवाल भी इसी हिसार सस्दिय सीट के रहने वाले हैं तो हिसार सीट दुशंत के लिए बहुत बड़ा प्रीक्षा है लेकिन भार्टी जंता पार्टी ने चौदरी वरिंदर सिंग के आयस बेटे बरजिंदर सिंग को मैदान में उतारके जो है ना वहां के जो आंकड़े हैं वो सारे बड़ा गए हैं कुल्दी पिश्णोई की भी अगनी प्रीक्षा है और बरजिंदर सिंग के लिए प्लस पॉइंट दिखाई दे रहा है हाला कि उनके लिए सीट असान नहीं होगी लेकिन प्लस पॉइंट यह है बारती जनता पार्टी की शोशल अन्जीड निग उनके काम आ सकती है अगर गैर जाट का वोट बारती जन्ता पार्टी उनको दिल्वा देती है और जाट का जो परंप्रागत वोट है उचाना नागना नुकलाना अबर्वाला अगर उसका वो अपना हिस्सा भी ले जाते हैं तो दुशंत और खुदीब के लिए वो मुश्किल पैदा करतेंगे लेकिन ये सीट सबसे ज़्यादा इंटरस्टिंग होगी क्योंकि चौदरी देविलाल की चौथी पेड़ी सार्ट सोटू राम की चौथी पेड़ी वे चौदरी बजलाल की तीसी पेड़ी के बीच का मुकावला कोई भी जीते हारे और कोई भी तीसरे और पहले नंबर पे रहे लोगों की रुची बनी रहेगी लेकिन अंत में मैं पलपल के दर्शकों को बताना चाहूंगा बारती जन्ता पार्टी दस की दस सीटे जीतना चाहती है और कॉंग्रेस पार्टी हाला की कहतों वो भी दस सीटे है लेकिन उनकी कोशिश है वो चार पांच सीटे जीत जाए और जेजेपी की कोशिश है भी वो कम से कम हिसार की सीफ जीतने और सोनीपत में बुबिंदर सिंग हुड़ा को कड़ी टकर दे दे और इनैलो की सारी प्रतिस्टा कुर्शेतर पे लगी हुई है तो इस परकार जहां कुर्शेतर में इनैलो की प्रतिस्टा है वहीं इसार में दुश्यंत जेजेपी और आमार्मी पार्टी की प्रतिस्टा है वहीं बुपिंदर सिंगों हुड़ा के लिए अगर वे सोनिपत और रोतकी में से एक सीट आ गए तो भी उनके लिए जो है वो बड़ी प्रतिस्टा का प्रशन होगा तो ये जो चुनाव है वास्तव में सेमी फाइनल है क्योंकि चार मैने बाद विधान सभा के चुनाव होने जा रही है चुनाव बड़े दिल्चस्प मोर्ड पे है हम एक बार फिर चुनाव से पहले दस तरीक तक जब तक नरेंदर मोदी यहां पे दो या तीन रहलियां करने जा रहे हैं अमिजशाद छे रहलियां करने जा रहे हैं तो जो अंतिम चर्ण होगा उसमें कुछ और जो रुजहान होंगे हम अपने पाठकों को देंगे आज इतना ही नमस्कार